तो दोस्तों पीएसपी पोर्टल पे एक नया अपडेट आया है परीक्षा परिणाम का। अब इस नए अपडेट को लेके हमारे कई स्कूल साथी हैं, वो चिंतित भी हैं और भ्रमित भी हैं कि ये नया अपडेट क्यों आया है, किस लिए आया है, इसका क्या कारण है और इसमें हम किस तरह से परीक्षा परिणाम है वो अपडेट कर सकते हैं वगैरह वगैरह। तो टोटल जानकारी इस वीडियो में है, मैं आपको देने वाला हूं। अगर आपको भी जानना है तो मेरे साथ है वो आप बने रहेगा। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. तो दोस्तों सबसे पहले परीक्षा परिणाम को लेके जो नया अपडेट आया है वो पीएसपी पोर्टल पे किस तरह से उसमें अपडेट किया जाता है वो प्रोसेस मैं आपको पहले अपने पीसी के स्क्रीन पे वो दिखा देता हूं और इसके बाद आगे इस अपडेट को लेके दो चार खास बातें वो आपको बताऊंगा। तो चलिए चलते हैं पीसी की स्क्रीन पे। तो दोस्तों देखिएगा, मैंने यहाँ पे किसी एक स्कूल की आईडी में है वो लॉगिन कर लिया है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर आपको ये मेनू बार दिखाई दे रही है। इसी मेनू बार में सबसे लास्ट में आपको एक मेनू या टैब दिखाई देगी परीक्षा परिणाम की, और जब आप इस टैब पे क्लिक करते हो तो आपके सामने तीन ऑप्शन आएंगे। सबसे पहले तो इन तीनों ऑप्शन का मतलब अपन समझ लेते हैं। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन आ रखा है enter total marks class wise one to ten, यानी कक्षा एक से लेके दस तक के टोटल जो मार्क हैं वो इस पोर्टल पे आपको पहले है अपडेट करना पड़ेगा। इसके बाद दूसरा ऑप्शन आ रखा है कक्षा छह से लेके दस तक थर्ड लैंग्वेज का, और कक्षा ग्यारह से लेके बारह तक स्ट्रीम वाइज सब्जेक्ट के जो टोटल नंबर है वो आपको इसमें है अपडेट करना पड़ेगा। इसके बाद तीसरा जो ऑप्शन आ रखा है इंटर स्टूडेंट ऑब्टेन मार्क, यानी स्टूडेंट ने कुल कितने अंक हैं वो प्राप्त किए, टोटल मार्क से उसने कितने अंक प्राप्त किए वो यहाँ पे आपको फीड करना है। तो यहाँ पे खास बात यह है कि सबसे पहले ऊपर दो वाले जो ऑप्शन है इसमें आपको टोटल मार्क्स हैं वो फीड करने पड़ेंगे। चलिए पहले वाले ऑप्शन को मैं आपको ओपन करके दिखाता हूं। जब आप इस पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे लिखा fill total marks class wise one to ten, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए शैक्षणिक सत्र है दो हज़ार बाईस तेईस आ रखा है, जो कि बाय डिफॉल्ट है, इसे आप चेंज वो नहीं कर सकते, एक ही आ रखा है। इसके बाद आपको यहाँ पे क्लास वो सिलेक्ट करनी है। आपके स्कूल को जिस क्लास तक यहाँ पे मान्यता है वो क्लास आपको दिखाई देगी। वैसे एक से लेकर दस तक टोटल सब्जेक्ट की जानकारी यहाँ पे वो पूछी जा रही है। तो फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे एक ये अपनी नाइन्थ क्लास को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जैसे मैंने नाइन्थ क्लास को सेलेक्ट किए तो नाइन्थ क्लास में जो अपने सब्जेक्ट होते हैं वो सब्जेक्ट का नाम आ गया, हिंदी, इंग्लिश है, मैथ, साइंस, एसएसटी, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल मार्क आपको लिखने। अब दोस्तों आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा कि टोटल मार्क्स आपको कौन से लिखने। देखिए यदि बोर्ड क्लास है ना तो बोर्ड क्लास के अंदर अपने जो वार्षिक परीक्षा के अंदर जो फाइनल स्टूडेंट की मार्कशीट आती है तो उस हिसाब से टोटल नंबर आपको लिखना है। तो जैसे दसवीं और अपन बारहवीं की बात करें तो यहाँ पे सौ नंबर का है वो पेपर होता है, ठीक है, प्रैक्टिकल वगैरह वगैरह मिला के।
अगर अपन यहाँ पे नॉन बोर्ड क्लास की बात करें तो यहाँ पे देखिए इनकी जो फाइनल मार्कशीट होती है, टोटल जैसे 200 नंबर का एक विषय होता है, तो उस हिसाब से आपको यहाँ पे है वो मार्क्स वो फिल करने। मैं आपको यहाँ पे कहना चाहूंगा कि यहाँ पे जो टोटल मार्क आप जो भरोगे वो देख लेना कि आपके जो स्टूडेंट की जो मार्कशीट है उस मार्कशीट में टोटल पूर्णांक कितना है पर सब्जेक्ट, तो पर सब्जेक्ट का आपको यहाँ पे वो डालना है। अब जैसे आप इसे डाल दोगे तो यहाँ पे ऐड या अपडेट का ऑप्शन आएगा तो वो नीचे ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से सभी कक्षाओं का डालना। मैं यहाँ पे एक बार थर्ड क्लास को सिलेक्ट करके आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। अब जैसे मैंने यहाँ पे थर्ड क्लास को सिलेक्ट किया तो देखिए उसी हिसाब से ये सब्जेक्ट आ गए, तो क्लास वाइज है ये सब्जेक्ट है वो बदलते रहेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे एक बार ही आपको एंट्री करनी है, हर क्लास वाइज है, एक एक बार आपको एंट्री करनी है, सारी क्लास यहाँ पे नीचे ऐड हो जाएंगे, टोटल मार्क यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। अब इसी तरह से यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर दूसरा आ रखा है थर्ड लैंग्वेज का और स्ट्रीम के अनुसार, इस पर हम क्लिक करते हैं। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो कक्षा छह से लेकर दस तक की जो थर्ड लैंग्वेज है उसके टोटल मार्क आपको यहाँ पे भरने, तो यहाँ पे ये सेशन है और यहाँ पे क्लास आपको सेलेक्ट करनी है। अब अपने जो थर्ड लैंग्वेज है वो कौन सी क्लास तक है तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे मैं यहाँ पे सेवन्थ क्लास को सेलेक्ट कर रहा हूँ। अब यहाँ पे जो भी थर्ड लैंग्वेज है उसका नाम आपको दिखाई दे रहा है, जो आपकी स्कूल की मान्यता है उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा और टोटल मार्क यहाँ पे डाल के इसे आपको अपडेट कर देना है। अब यदि अपन यहाँ पे देखिए इलेवंथ को सिलेक्ट करते हैं या फिर ट्वेल्थ को सिलेक्ट करते हैं, क्योंकि छह से लेके दस तक तो थर्ड लैंग्वेज होती है अपनी गुजराती, संस्कृत, उर्दू वगैरह वगैरह, लेकिन इलेवंथ और ट्वेल्थ में स्ट्रीम के हिसाब से सब्जेक्ट वो बदल जाते हैं। तो यहाँ पे स्ट्रीम कौन सी आपकी स्कूल के अंदर, कौन सी स्ट्रीम की मान्यता है, कौन सी संकाय की मान्यता है, वो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे मैं यहाँ पे साइंस को सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। अगर अलग अलग है तो आपको अलग अलग ही करना पड़ेगा। यदि आपकी स्कूल में यहाँ पे साइंस है, आर्ट्स है और ये जो कंपलसरी सब्जेक्ट है वगैरह वगैरह है, इन सब की मान्यता मिली हुई है तो सबको आपको अलग अलग है आपको ऐड करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे साइंस को सिलेक्ट किया, उसके बाद यहाँ पे कौन सा सब्जेक्ट है तो मैं यहाँ पे फिजिक्स को सिलेक्ट कर रहा हूँ। अब फिजिक्स के टोटल मार्क कितने हैं, अब यहाँ पे देखिएगा हमने कौन सी क्लास को सिलेक्ट किया है, इलेवंथ को किया है, तो इलेवंथ के हिसाब से टोटल मार्क्स आपको यहाँ पे फिल करने हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ पे ट्वेल्थ करोगे ना, जैसे मैं ट्वेल्थ करके आपको यहाँ पे दिखा दूं, ठीक है ना। चलिए मैंने यहाँ पे ट्वेल्थ कर दिया और ट्वेल्थ करने के बाद यहाँ पे अपनी ये जो फिजिक्स है, फिजिक्स का टोटल मार्क्स इतना वैसे नॉर्मली शो होता है तो शो के हिसाब से आपको ऐड करना। तो कहने का मतलब है अलग अलग क्लास को सेलेक्ट करने के बाद आपको है इनके टोटल जो मार्क्स हैं वो आपको यहाँ पे ऐड करने पड़ेंगे, ठीक है। अब ये दो ऑप्शन का काम कंप्लीट होगा। अब उसके बाद यहाँ पे तीसरा ऑप्शन आता है इंटर स्टूडेंट ओबिटेंट मार्क, ठीक है ना, यानी स्टूडेंट ने कितने मार्क्स प्राप्त किए, हमने जो टोटल मार्क्स हैं अब इसके अंदर फीड किए हैं उनमें से स्टूडेंट ने कितने मार्क्स प्राप्त किए हैं, तो यहाँ पे देखिए सभी क्लास है इस तरह से शो हो जाएंगे। तो मैं यहाँ पे देखिए फॉर एग्जाम्पल एक बार ये टेंथ क्लास को सिलेक्ट कर लेता हूँ और सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं।
अब जैसे हमने इसको सिलेक्ट किया तो हमारे यहाँ पे देखिए सेशन 2022-23 के अंदर टेंथ क्लास में जितने भी स्टूडेंट थे उनकी लिस्ट आपको कुछ इस तरह से वो दिखाई देगी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आगे कॉलम बना हुआ है सब्जेक्ट वाइज, यहाँ पे कॉलम बन गया है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं हिंदी, इंग्लिश है, मैथ, साइंस, एसएसटी है, थर्ड लैंग्वेज है, क्लास के हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पे प्रत्येक क्लास के स्टूडेंट के मार्क्स आपको फिल करने पड़ेंगे जो स्टूडेंट ने प्राप्त किए। इसके बाद यहाँ पे स्टूडेंट की थर्ड लैंग्वेज कौन सी है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, जैसे आपने ये सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे उसके नंबर डाल देना और बाद में आपको सेव कर देना। इसी तरह से प्रत्येक स्टूडेंट का आपको बारी बारी करके ये सेव करना, ठीक है। हमने यहाँ पे तो अभी टेंथ क्लास को सेलेक्ट किया है, चलिए एक बार मैं ट्वेल्थ को भी सेलेक्ट करके आपको दिखा देता हूँ कि इसके अंदर क्या क्या ऑप्शन आते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे अब यहाँ पे स्ट्रीम वाइज है, यहाँ पे अलग अलग आ गए। अब आपको पता है कि अपने पोर्टल पे तो सभी स्टूडेंट की एक साथ एंट्री होती है, लेकिन कुछ के आर्ट्स होती है, कुछ के साइंस होती है, अलग अलग स्ट्रीम होती है, अलग अलग संकाय होता है। तो ये मान लेते हैं कि ये स्टूडेंट है कक्षा बारहवीं के अंदर, इसको कौन सी स्ट्रीम है, साइंस है या फिर आर्ट्स है, उसी के अनुसार आपको यहाँ पे सिलेक्ट है वो कर लेना। जैसे मैं ये आर्ट्स को सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे इसका जो कंपलसरी सब्जेक्ट है वो कौन सा है, हिंदी है, ठीक है। उसके बाद दूसरा कंपलसरी सब्जेक्ट कौन सा है, तो मैंने इसको ये सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जो अपना ऑप्शनल जो सब्जेक्ट आते हैं, देखिए यहाँ पे सभी ऑप्शनल सब्जेक्ट के नाम है वो दे रखे हैं आर्ट्स के हिसाब से, ठीक है, वो सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो तीन ऑप्शनल सब्जेक्ट होते हैं अपने, तो तीनों को यहाँ पे नंबर डाल के आपको सेव कर देना। अगर इसी तरह से आप यहाँ पे साइंस को सेलेक्ट करोगे ना, तो साइंस के अनुसार आपको यहाँ पे सब्जेक्ट दिखाई देंगे, सेव कर देना। बस सेव करने के बाद आपकी तरफ से वो काम है वो कंप्लीट हो गया। तो दोस्तों इस तरह से अपन पीएसपी पोर्टल पे परीक्षा परिणाम अपडेट कर सकते हैं, शायद आप समझ गए। अब इस परीक्षा परिणाम को लेके कई स्कूल साथियों के सामने कई तरह के सवाल आके खड़े हो गए हैं, एक एक को क्लियर करने की कोशिश करता हूं। सबसे पहला सवाल ये कि हमें ये परीक्षा परिणाम क्यों अपडेट करना है। दोस्तों यहां पे आपको बताना चाहूंगा, अगर ये बात सेशन 2023-24 की होती तो हमें ये क्लियर हो जाता कि भैया चालू सेशन के मार्क्स हमें अपडेट करने हैं, ये हमारे लिए फायदेमंद था। लेकिन सेशन 2022-23 का क्या मतलब है, आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा। देखिए जो शाला दर्पण पोर्टल है गवर्नमेंट स्कूल का, उस पर भी इस तरह से स्टूडेंट के मार्क्स हैं वो अपडेट करवाए जा रहे हैं और लगातार शिक्षा विभाग के द्वारा इसको लेकर आदेश जारी किए जा रहे हैं, क्योंकि जो गवर्नमेंट जो टीचर्स हैं या फिर संबंधित जो प्रभारी हैं पोर्टल के, उन्होंने भी स्टूडेंट के मार्क्स हैं वो पोर्टल पे अपडेट नहीं कर पाए, इसलिए लगातार है उनको आदेश जारी किए जा रहे हैं। तो ये बात तो तय है, जाहिर सी बात है कि यहाँ पे ये जो मार्क्स हैं सभी स्कूल साथियों को अपडेट करने पड़ेंगे, क्योंकि सवाल ये भी है कि हमें अपडेट करना है या नहीं करना है, बिल्कुल करना है। लेकिन दूसरा सवाल ये उठता है कि हमें कब तक करना है। दोस्तों आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा, इसको लेके है शिक्षा विभाग के द्वारा अपनी जो प्राइवेट स्कूल हैं इनके लिए कोई भी गाइडलाइन या कोई भी दिशा निर्देश फिलहाल तक जारी नहीं किए गए।
अब ये परीक्षा परिणाम अपडेट करवाने का मतलब क्या है, क्या उद्देश्य है, ये कहीं पर भी स्पष्ट नहीं लिखा है इन्होंने, कहीं पर भी कोई जानकारी नहीं दी। तो ऐसे में थोड़ा भ्रमित तो मैं भी हूं, लेकिन आपको टेंशन नहीं लेना है। इसके बारे में हम और है इंक्वायरी करने वाले, नया अपडेट आने के बाद आपको जरूर जानकारी देंगे। लेकिन जहां तक मेरा मानना है कि ये पोर्टल पे अपडेट क्यों करवाए जा रहे हैं, तो देखिए अपडेट करवाने का मतलब ये है कि आपको पता है कि स्टूडेंट के लिए कई तरह की जो स्कॉलरशिप हैं वो सरकार के द्वारा दी जाती है। तो ऐसे में उनके जो मार्क्स हैं या मेरिट बेस्ड सिस्टम होता है, उसी के अनुसार उनको है ये जो स्कॉलरशिप है वो मिलती है। तो इस वजह से है ये मार्क्स अपडेट करवाए जा रहे हैं। आपके जानकारी के लिए बताना चाहूंगा, अभी जो पीएम यशस्वी योजना है उसकी जो एंट्रेंस एग्जाम है इस साल है वो कैंसिल कर दी। और यहाँ पे जिन स्टूडेंट ने कक्षा आठवीं और दसवीं के अंदर साठ परसेंट अंक प्राप्त किए हैं उनको क्वालिफाई किया गया है, यानी वो मेरिट में आगे हैं, उनको ये स्कॉलरशिप मिलने वाली है। तो कहीं ना कहीं डिपार्टमेंट ये चाहता है कि ये किस स्टूडेंट के हैं, कितने मार्क्स आए हैं, ताकि एक एनालाइज कर सके। ये केवल पीएम यशस्वी स्कॉलरशिप की बात नहीं है, अन्य भी और भी स्कॉलरशिप है, शायद इनका मेन मकसद यही है। अब यहाँ पे एक दूसरा सवाल उठता है बड़ा कि यहाँ पे ठीक अपन मान लेते हैं कि जो बोर्ड कक्षा है, जैसे कक्षा दसवीं है और कक्षा बारहवीं, इनमें मार्क्स तो हम अपडेट कर देंगे, लेकिन जहां ग्रेडिंग सिस्टम है एक से लेके आठ तक, उसमें हम मार्क्स किस आधार पे अपडेट करें। हालांकि यहाँ पे जो कक्षा एक से लेके आठ तक नॉन बोर्ड कक्षाएं, तो यहाँ पे देखिए कक्षा पांच और आठवीं के बोर्ड थे, तो यहाँ पे केवल मार्कशीट में तो ग्रेडिंग सिस्टम आता है, मार्क्स का तो हमें पता ही नहीं चलता है, तो फिर इनके नंबर अपन कहां से भरेंगे। तो दोस्तों आपको पता होगा कि जब आप ये रिजल्ट लेने के लिए गए थे या फिर स्टूडेंट की मार्कशीट लेने के लिए आप गए थे, तो आपको यहाँ पे शायद एक टीआर फाइल है वो जरूर दी होगी, ठीक है ना, एक सफेद सफेद पन्ना है, एक लंबी चौड़ी लिस्ट आपको दी होगी। उस टीआर फाइल के अंदर है स्टूडेंट के सभी सब्जेक्ट के नंबर आपको मिल जाएंगे, उनकी ग्रेड भी आपको मिल जाएंगे। अगर नॉन बोर्ड की बात करें तो आपने वैसे ही मार्क्स हैं, अपने जो एक्सेल सीट है, शायद कौन सी एक्सेल सीट को आपने यूज किया है उसके अंदर आपने मार्क्स चढ़ाए होंगे, उनका तो आपको आसानी से वो पता लग जाएगा। तो इस तरह से आप एक जो समस्या आ रही है उसका आप समाधान है वो कर सकते हैं। अब सवाल ये उठता है कि हमें कब तक भरना है। तो भैया जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि कोई स्पष्ट गाइडलाइन नहीं है कब तक भरना है, ना इसकी कोई लास्ट डेट है। अगर यहां पे आपको बताना चाहूंगा, अगर विभाग को यहां पे है सूचना एकत्रित करनी है, इकट्ठी करनी है, तो विभाग को स्पष्ट गाइडलाइन है वो जारी करनी चाहिए, ताकि ना तो आप भ्रमित हो और ना ही हमारे जैसे जो क्रिएटर हैं वो भ्रमित हो। तो भ्रम की स्थिति तो उन्होंने छोड़ दी है, लेकिन खैर कोई बात नहीं, इसमें आपको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर आप ये मार्क्स भी नहीं भरोगे ना तो कोई यहां पहाड़ गिरने वाला नहीं है। आप थोड़ा सा वेट कीजिएगा, अगर विभाग को यहाँ पे आंकड़ों की आवश्यकता है तो भैया वो इसके लिए दिशा निर्देश जरूर जारी करेंगे, या फिर डीओ को पाबंद करेंगे, या फिर सीबीओ को वो पाबंद जरूर करेंगे, तो उनकी तरफ से आपको गाइडलाइन मिल जाएंगे। फिर भी देखिए अभी तो दो तीन दिन की छुट्टियां हैं, छुट्टियों के बाद अपन कोशिश करेंगे कि इसके बारे में कोई नई जानकारी जुटा के वो आपके लिए लेकर आए। लेकिन चलते चलते मैं आपको ये कहना चाहूंगा कि आपको यहाँ पे स्टूडेंट की जो एंट्री है, परीक्षा परिणाम है, वो आपको अपडेट करना चाहिए। ये आपके लिए भी सुविधाजनक होगा, क्योंकि भविष्य में यदि आपको भी स्टूडेंट के पीछे परिणाम की आवश्यकता पड़ जाती है तो डायरेक्ट आप पोर्टल से है वो ले सकते हैं। और जब आप फाइनली इसे अपडेट कर दो तो इसका एक प्रिंट आउट लेके है अपने रिकॉर्ड में है जरूर है आप सुरक्षित रखिएगा। हो सकता है कि दो साल बाद में पीछे वाला रिकॉर्ड है वो हटा दे, तो ऐसे में भविष्य के लिए है आपके लिए इसको सुरक्षित है वो रखना है। तो फिलहाल की स्थिति में यही अपडेट है, ज्यादा चिंतित और भ्रमित होने की आवश्यकता नहीं है। आराम से जैसे जैसे आपको टाइम मिलता रहे ना वैसे वैसे इसमें अपडेट करते रहेगा। और इसके अलावा कोई कंफ्यूजन की स्थिति है तो जरूर मेरे साथ वो शेयर कीजिएगा, आपकी मदद करने में मुझे खुशी होगी। क्योंकि कई साथियों ने बार बार इंस्टाग्राम पे है, कुछ ने व्हाट्सएप पे है, कुछ ने मेल के द्वारा है मुझे सूचित किया था कि सर इसके बारे में थोड़ा सा क्लियर कर दियो। तो आशा रखता हूं कि शायद आप समझ गए। अगर जानकारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने सभी स्कूल साथियों में इसे जरूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।